नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ साक्षी और आप देख रहे हैं next9Life. आज के प्रोग्राम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। प्रोग्राम की शुरुआत करेंगे और शुरुआत करेंगे कांग्रेस पार्टी से। इस वक्त राजस्थान की सियासत काफी गर्माई हुई है और राजस्थान की सियासत के बीच नए कई खुलासे हो रहे हैं। किसी का षड्यंत्र सामने आ रहा है तो कोई उस षड्यंत्र में फंसता हुआ नजर आ रहा है। हम बात करेंगे राजस्थान के मुख्यमंत्री ashok gehlot और पूर्व डिप्टी सीएम sachin pilot की। आपको बता दें कि सबसे पहले जो चीजें शुरू हुई हैं वो हुई हैं राष्ट्रीय अध्यक्ष को लेकर। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव, जहां ये नाम आना था कि आखिर कौन बैठेगा उस पद पर जो कांग्रेस की कमान संभालेगा, क्योंकि इस बार परिवारवाद नहीं होगा। SoniyaGandhi, RahulGandhi, प्रियंका गांधी ने मना कर दिया है उस पद पर बैठने के लिए, तो वहीं अब परिवार से हटकर किसी और, किसी ऐसे शख्स को वहां पर बैठाया जाएगा जिस पर भरोसा जताया जा सके। यहाँ पर ashok gehlot को लेकर SoniyaGandhi, RahulGandhi भरोसा करते हैं, परिवार से ज्यादा मानते हैं, तो यहाँ सबसे पहले नाम आया कि ashok gehlot को उस पर, पद पर बैठाया जाए। लेकिन कुछ बात ऐसी हुई कि ashok gehlot का नाम साइड होने लगा। ashok gehlot बहुत खुश थे कि मैं अपना राजस्थान का मुख्यमंत्री पद छोड़कर यहाँ बैठूंगा, लेकिन अचानक से कुछ ऐसा हुआ कि नाम आया शशि थरूर और साथ ही खड़गे का। जी हाँ, यहाँ पर दो नाम ऐसे आ रहे हैं जिन्हें मल्लिकार्जुन खड़गे और शशि थरूर, जिन्हें कांग्रेस का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाने की बात सामने आई। नामांकन में दोनों का नाम शामिल हो चुका है, दोनों का नाम सबसे ऊपर और ashok gehlot इस लिस्ट से बाहर हैं, जहां उनका गुस्सा फूटा। गुस्सा कुछ इस तरीके से फूटा कि ashok gehlot का नाम यहां से तो बाहर हुआ, लेकिन साथ ही साथ राजस्थान के मुख्यमंत्री से भी साफ हो गया। ये समझ आया कि अब तो ashok gehlot को उस पद पर नहीं बिठाएंगे, और अगर ashok gehlot उस पद पर नहीं बैठे तो यानी कि sachin pilot का रास्ता साफ हो गया। लेकिन sachin pilot के लिए कोई भी चीज कभी भी आसान नहीं रही, चाहे वो उनकी शादी हो, चाहे वो उनके बच्चे, उनका परिवार, उनकी राजनीति में आना हो या मुख्यमंत्री बनना हो। हर बार हर दिक्कतें का सामना करने के बाद, स्ट्रगल करने के बाद फिर उन्हें वो पद मिलता है। मुख्यमंत्री बनना भी उनके लिए आसान नहीं है। फिर से अड़ंगा डालने आ गए मुख्यमंत्री। जी हम बात करें ashok gehlot की। बात यहाँ से शुरू होती है क्योंकि हमारे पास सबूत है। सबूत यह है कि ashok gehlot जब SoniyaGandhi से मुलाकात करने जा रहे थे तो उनके हाथ में कुछ पेपर थे जिसमें वो कुछ शिकायतें लेके जा रहे थे। बाय चांस फोटो खींचते वक्त वो पेपर का भी फोटो खिंच गया। उस पेपर में कुछ पॉइंट्स दिखाई दिए। वो पॉइंट्स थे जिसमें ashok gehlot ने शिकायतें लिखी हुई थी SoniyaGandhi के सामने पेश करने के लिए। साफ दिख गया sachin pilot will leave Congress.
इसी के साथ दिख गया कि sachin pilot के पास 102 विधायक है। क्या क्या चीजें हैं, क्या रहेंगी, ये सब उसमें लिखा था और एसपी करके sachin pilot को रिप्रेजेंट किया जा रहा था। SoniyaGandhi से क्या बातें हुई ये तो हम बात करेंगे, लेकिन आपको वो वीडियो दिखाना चाहेंगे जहां ashok gehlot ने SoniyaGandhi के साथ मुलाकात की और क्या बात कही, क्या क्या मुलाकात में क्या बात हुई वो भी बताया। हालांकि वो साफ बात तो नहीं बताएंगे, लेकिन ये वीडियो देखिए।
ashok gehlot के हाथ में रहेगी।
देखिए, मैं पूरी तरह विनम्र शब्दों में आम जनता को रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, बार बार कृपा करके बार बार सरकार बदल देते हो। मेरे अच्छे काम होते हैं तब भी आप, अ, हवा में बह जाते हैं। कभी मोदी जी की हवा में, एक बार कर्मचारी मेरे विरोध में हो गए थे क्योंकि हम उनको टैकल नहीं कर पाए ढंग से, हमारा डायलॉग नहीं हो पाया उनसे, तो स्ट्राइक हो गई, तो उनके गार्ड बांध दिए उन्होंने, हमारी सरकार चली गई। हम स्वीकार करते हैं, डायलॉग रहता है उस वक्त में मान लो, स्ट्राइक के बाद में भी शायद वो स्थिति नहीं बनती, पर मेरा पहला टर्म था और हम डायलॉग नहीं रख पाए, सरकार चली गई। दूसरी बात, मोदी जी का एक ऐसा माहौल बना देश के अंदर, शीला दीक्षित चुनाव हार गई, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ हम जीतने वाले थे, वहाँ चुनाव हम हार गए और यहाँ पे भी हम हार गए। तो ये ऐसी स्थिति बनती। मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ पब्लिक से, विनम्र निवेदन कर रहा हूँ, आप एक मौका और हमें दो। इस बार हम बताएंगे आपको, जो अभी हम योजना लेके आए हैं, रिफाइनरी बन रही है, ईआरसीपी के लिए मैं संघर्ष कर रहा हूँ मोदी जी से कि आप इसको पूरा करवाओ। तेरह जिले में पानी की योजना है ईस्टर्न राजस्थान की, वरना हम तो करेंगे ही करेंगे पूरा इसको। तो बड़ी बड़ी यो-, योजना में लेके आ रहा हूँ, कोई भूखा नहीं सोना चाहिए। तो आज कितने गरीब लोगों का एक हज़ार रसोई, रसोई का काम, अ, करीब करीब पूरा हो रहा है, तो कोई काम की कमी राजस्थान में नहीं है। तो मैं चाहूँगा कि केंद्र सरकार हमें इमदाद करे, मदद करे आगे आए राज्यों के लिए। केंद्र सरकार का रवैया राज्यों के प्रति ठीक नहीं है।
नए नए मुख्यमंत्री।
इस वीडियो से समझ आ रहा है कि यहाँ ashok gehlot ने SoniyaGandhi से मुलाकात तो की, लेकिन मुलाकात के बाद किस तरह की, अ, जो है बातचीत को उन्होंने वहां पे रखी, क्योंकि बात जो थी वो थी राजस्थान के मुख्यमंत्री को लेकर। ashok gehlot को फूटी आंख नहीं भाते sachin pilot. ashok gehlot को नहीं पसंद कि sachin pilot जो है वो मुख्यमंत्री बने राजस्थान के। शुरुआत से काफी अड़ंगा डालने की कोशिश की, बहुत सारी चीजें रही। जब भी मौका मिला कि अब sachin pilot को मुख्यमंत्री बनाना चाहिए, तब तब ashok gehlot ने कोशिश की कि sachin pilot वहां ना बैठ पाए और अभी भी वो कोशिश कर रहे हैं। जब पूरा रास्ता साफ है और sachin pilot को उस पद पर बैठना है तो ashok gehlot सामने से तो कुछ नहीं बोले, पर ashok gehlot का गुट सामने आया और यहाँ पर sachin pilot पर ऐसे ऐसे नामों के साथ उन्हें बेइज्जत किया गया। बाहरी हैं, जो है धोखेबाज हैं। वहीं ashok gehlot ने SoniyaGandhi से बातचीत करते हुए sachin pilot को धोखेबाज बताया, पार्टी के साथ धोखे करने वाला शख्स बताया, बहुत सारी चीजें बताई जहां sachin pilot की ईमानदारी पर पानी फिर गया। sachin pilot ने कांग्रेस पार्टी के साथ बहुत ईमानदारी के साथ काम किया है, उस ईमानदारी पर यहाँ ashok gehlot बोलते हुए नजर आए। इस वीडियो में आपने देखा कि ashok gehlot ने जब SoniyaGandhi से बनी मिल की मुलाकात कर जिस बात के बारे में बात की, हालांकि वो बात अलग है, लेकिन अगर हम आपको दिखाएं ये वीडियो जो कि sachin pilot की मुलाकात की है वो कुछ अलग है। दोनों में जरा अंतर बताइए और अंतर बता के हमें कमेंट्स में भी जरूर बताइए कि आपको क्या लगता है कि sachin pilot ashok gehlot में किन किन बातों का डिफरेंस है, क्या वो सोचते हैं युवा नेता होने के बाद वो क्या सोचते हैं। हालांकि ये नहीं कह रहे कि उनकी उम्र हो गई ashok gehlot की, बल्कि ये कह रहे हैं कि ashok gehlot उस उम्र में जब जो उन्हें बात कहनी चाहिए, जिसे उन्हें मौका देना चाहिए, उसे मौका देने की जगह उस वहां पर अपने अनुभव का एक्सपीरियंस दिखा के, अपना अनुभव दिखा के, अपना एक्सपीरियंस दिखा के sachin pilot को पछाड़ने की कोशिश कर रहे हैं, उनको वो पद नहीं सौंपने देने की कोशिश कर रहे हैं। ये वीडियो है sachin pilot की। sachin pilot जब SoniyaGandhi से मुलाकात करके बाहर निकले तो उन्होंने क्या-क्या बातें की और क्या बताया कि 2023 में क्या होने वाला है। उन्होंने आकर ये भी बयां किया कि मैं 2023 जो है के लिए गारंटी देता हूं कि कांग्रेस ही राजस्थान में आएगी और उन्होंने बातों बातों में ये भी संकेत दिए कि पूरे चांसेस हैं कि sachin pilot ही मुख्यमंत्री पद पर बैठेंगे। तो देखिए ये वीडियो।
में कांग्रेस पार्टी की चुनाव को सुनिश्चित, जीत को सुनिश्चित करें और मुझे पूरा यकीन है कि हम लोग अगले 12-13 महीने में खूब मेहनत कर कर दोबारा कांग्रेस की सरकार बनाएंगे।
मैं क्या करूँ? की बात कर रहा है यार।
सचिन, आपका फोकस राजस्थान ही रहेगा क्या?
क्या किसी माना था कि आप सीएम होंगे अगले?
आपका फोकस राजस्थान रहेगा कि आप दिल्ली आ रहे हैं?
मैंने, मैंने कई बार कहा, कई बार मैं पहले भी कह चुका हूँ कि मेरी पहली प्राथमिकता है कि हम क्योंकि 30 साल से राजस्थान में 5 साल कांग्रेस, 5 साल भाजपा का एक, एक परिपाटी बनी हुई है, उस परिपाटी को तोड़ना बहुत जरूरी है और मुझे पूरा विश्वास है कि हम मेहनत कर कर दोबारा कांग्रेस की सरकार बना सकते हैं।
यार क्यों हटा रहा है यार? ऊपर कर हाथ थोड़ा। बिल्कुल ऐसे रख रखा है यार तूने कैमरा भी तोड़ने के चक्कर में लग रहा है। तेरे हाथ देखिए कहाँ जा रहे हैं देख रहा है?
2023 में कांग्रेस की सरकार कैसे रिपीट हो, ये हम सबका सामूहिक प्रायोरिटी है, हमारा उद्देश्य और ऑब्जेक्टिव वही है।
थोड़ा सा नीचे करना। पूरा लाद दिया यार मुझे।
उस दिशा में जो भी काम करना है, जो भी आने वाली।
ऐसे प्रोग्राम्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और देखते रहें next9life।